हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल ग्लैम गुडनेस आज मैं आपके सामने शेर करने वाली हूँ इंडियन वेडिंग गेस्ट मेकप लोग अगर आप कोई वेडिंग में गेस्ट बन के जा रहे हैं तो भी आप इसे कर सकते हैं बहुत ही सिंपल है ये मुव ओन करने से पहले कर ले मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ भी आप इसे शेर कर सकते हैं ना चेक आउट दी वीडियो सबसे पहले में स्टार्ट करूँगी बेस से मैं यहां हेमालय क्रीम को अच्छे से अपने फेस और नेक पर अपलाए कर दूँगी Primer foundation को अच्छा base देगा और मेरे pores को close कर देगा प्लिस मेरा foundation base लगाने से बहुत देर तक stay भी करेगा मैं apply करूंगी Lecmeka Invisible Foundation It is in the shade 01 इसे मैं अच्छे से apply कर दूंगी face and neck पर इसे dabbing motion में अच्छे से मेरे skin पर blend कर दूंगी इसके बाद मैं यूज़ करूँगी किस ब्यूटी का कॉंटॉर 3D स्टिक सो इसे अच्छे से मैं अपने चीक बोन्स को कॉंटॉर करूँगी इस तरीके से अगर आपको अपनी फोर हेड को कम दिखाना है तो आप डेफिनिटली उसे कॉंटॉर कर सकते हैं आप अपनी नोस को स्लिम दिखाने के लिए भी उसे कॉंटॉर कर सकते हैं बागी contour मैंने किया है ज़रा सा मेरे chicks को cut करने के लिए और यह ताकि मेरा face slim लगे और यही 3D स्टिक से मैं मैं अपने face को conceal करूंगी अब हाईलेट करने के लिए मैं इसे लगाऊंगी मेरे फोरेट पर थोड़ा सा मेरी नोस पर और अंडर आइस पर और थोड़ा सा मेरी चिन पर अब इसे अच्छे से मैं स्किन पर ब्लेंड कर दूँगी यही ब्यूटी ब्लेंडर से पहले मैं कॉंटॉर को ब्लेंड कर दूँगी अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरीके से फोरेट पर भी अपवर्ड डायरेक्शन में डैबिंग मोशन में अब मैं concealer को भी blend कर लूंगी अच्छे से dabbing motion में beauty blender से और इस तरीके से मैं contour और concealer को अच्छे से blend कर लूँगी eye makeup के लिए मैंने random eye shadow palette यूज किया है और उस shade को लेके मैं अच्छे से अपनी crease पर apply कर दूँगी अब ब्लैक शेड लेके उसे आउटर कॉर्णर से इंसाइड की और ब्लेंड करूंगी अपर आई लीट्स उसके बाद मैं शिमर शेड अपलाई करूंगी आई लीट्स पर और इसे थोड़ा सा मैं ब्लेंड कर दूंगी अब मैं यहाँ ब्ल्यू शिमर शेड अपलाई करूंगी अपने आई लीट्स पर अज़ इस अगेस्ट पार्टी मेकप लोग तो मैं यहाँ विंग आई लाइनर लगाऊंगी मैं यहाँ मेबलीन का आई लाइनर यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ गलिटर आई लैनर यूज़ कर रही हूँ मैं इसे अपनी क्रीस और आई लीट के सेंटर में आउटर लाइन क्रिएट कर रही हूँ मैं यहाँ मेबलीन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ अब मैं काजल अप्लाय कर रही हूँ अपने आयलिट्स पे बिफोर अप्लाइंग लिप्स्टिक मैं लिप लाइनर से इसे आउटलाइन कर दूँगी अफ्टर अप्लाइंग लिप लाइनर मैं यहाँ पे कलर बार की लिप्स्टिक यूज़ कर रही हूँ in the shade 08 after applying lipstick में वही palette से blush अपलाई कर रहे हूँ अब face को highlight करने के लिए मैं यहाँ पे half and half का यह palette यूज़ कर रहे हूँ मैं इसे थोड़ा सा अपलाई कर रहे हूँ अपने nose पे, upper lips थोड़ा सा अपने chin पे below eyebrows और थोड़ा सा मैं अपने cheeks पे भी इसे apply कर दूँगे तो आप इस look को कोई भी hairstyle और कोई भी ज्वेलरे से complete कर सकते हैं so guys यह है मेरा guest party makeup look तो कैसा लगा यह वीडियो के नीचे comment करके जरूर बताना और अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को like और मेरे चैनल को subscribe जरूर कर देना झार देना है ता मेरे था एड़ लगया है झार धाया है टैक्सका ता मने देना है उसे जरूर के दिए म्याई अपकर था प्लमचर आपकर थाम थाए्यों झाल झाल